जिसे मोटिवेशन चाहिए वो समझ लो राह ही गलत चल रहा है। जो सही राह चल रहा होगा उसे मोटिवेशन की ज़रूरत पड़ ही नहीं सकती।
ये मोटिवेशन इंडस्ट्री जो है सारी, वो महत्वाकांक्षा बेच रही है।
हम जाते हैं अगल बगल के इंटू भैया, चिंटू भैया और करियर काउंसलर इनसे बात करने, या यूट्यूब पे मोटिवेशन देख लिया, वहाँ से पता चल गया मुझे भी ये करना चाहिए। तो इसीलिए बार बार बैटरी डाउन हो जाती है। फिर चाहिए होता है मोटिवेशन का इंजेक्शन। देखो, कुछ भी छोड़ देना, अपने सपने कभी मत छोड़ना। तो कुछ भी तोड़ देना, अपने माँ बाप के सपने कभी मत तोड़ना। चल क्या रहा है? कोई बोले yes you can do it, तो जवाब दो yes probably I can do it, but why the hell should I do it. अगर यूपीएससी की दुकान में जा करके वहाँ वो जो करियर काउंसलर बैठी है उससे पूछोगे कि बताइए मेरे लिए कौन सा करियर सर्वोत्तम है, कभी बताएगी कि तुम्हारे लिए सर्वोत्तम करियर एविएशन है? तो कमला को उससे आकर्षण हो जाता है, कमला फिदाई हो जाती है उस पर।
नमस्कार आचार्य जी।
नमस्ते।
ये मोटिवेशन इंडस्ट्री जो है सारी, वो महत्वाकांक्षा बेच रही है। इनफैक्ट दौड़ने से कोई थकेगा तो क्या, दौड़ को ही प्रमोट किया जा रहा है। तो इसका एक बढ़िया सूत्र, बड़े एग्जाम्पल हरमन हेस के सिद्धांत से मिलता है, जिसमें कमला को इम्प्रेस करने के लिए वो ये सब करता है आफ्टर एनलाइटनमेंट। तो उसमें सूक्ष्म तल पर जब उसका बच्चा भाग जाता है तो उसको भी दौड़ता दौड़ता जाता है बचाने। असली में जब हम देखते हैं कि यही तो दौड़ है जो बच्चों के लिए ये करो, इसके लिए ये करो, तो जो असली चीज़ है, रियल थिंग है, उसमें भी हरमन हेस के साथ आखिरी में उसको यही पता चलता है कि संकल्प ठहराव में था, क्योंकि तू भी घर छोड़ के भागा था। तो ये मोटिवेशन इंडस्ट्री जो इतनी चल रही है, इसका मूल अहंकार ही नहीं हुआ, इसका मूल हम ही चलाने वाले नहीं हुए।
<laughs> कितना मासूम सवाल है ना। हम्म? सबसे पहले तो सिद्धार्थ, तो मैग्नम ओपस है, सर्वोत्तम कृति है वो हरमन हेस की। पर मैं उसको आज के उत्तर से अलग रखूँगा क्योंकि ज़्यादातर सुनने वालों ने शायद वो पढ़ी नहीं होगी। ठीक है, तो उसको पढ़िएगा। सिद्धार्थ नाम ही वहाँ पर गौतम बुद्ध की ओर इशारा करता है। तो यहाँ जो सिद्धार्थ है वो एक ब्राह्मण परिवार का लड़का है और दिखने में भी अच्छा है, पढ़ लिख भी खूब लिया है और बिल्कुल तैयार हो रहा है पिता के पद चिन्हों पे चलने के लिए। पिता उसके वहीं गांव के कुछ पुरोहित वगैरह हैं।
कुछ उसमें ऐसा भी आता है कि गाँव की जो लड़कियाँ हैं उनके बीच में वो काफ़ी लोकप्रिय भी है, दिखने में बलिष्ठ है, सुंदर है। पर वो एक दिन पिता को कहता है मैं वो काम नहीं करूँगा जो आप करते हैं। पिता मना कर देते हैं तो वो हट करके एक तरह का व्रत करके वो बस खड़ा हो जाता है। अंततः कुछ दिन बस खड़ा रहता है, पिताजी कहते हैं अच्छा जाओ, चला जाता है। जब चला जाता है, उसका दोस्त होता है गोविंद, तो ये दोनों अपना चले जाते हैं और ये जाते हैं तो इनको गौतम बुद्ध मिलते हैं। तो अब ये बड़ी मज़ेदार बात है कि सिद्धार्थ को बुद्ध मिल जाते हैं। गोविंद बुद्ध की शरण में चला जाता है, सिद्धार्थ कहता है नहीं मैं नहीं जाऊँगा। जब बुद्ध स्वयं किसी की शरण में नहीं गए तो मैं किसी की शरण में क्यों जाऊँ। तो उसके बाद वो अपना रास्ता खुद तलाशने लगता है और उसमें फिर पूरा वर्णन है किस किस तरीके से कभी इधर जाता है कभी उधर जाता है, इनके साथ रहता है उनके साथ रहता है, जो श्रमण पथ वाले हैं उनके साथ रहता है, योगियों के पास भी जाता है, भटकता है, देह को सुखा लेता है खूब। फिर ऐसे करते करते वो फिर एक शहर में पहुंचता है। वहाँ पर जो समझ लीजिए कि जो वहाँ की नगर वधू थी, हालांकि इस शब्द का उपयोग नहीं है उसमें, पर समझ लीजिए कि तो कमला, हम्म, वो उससे मिलता है और उसके प्रेम में पड़ जाता है। बहुत खूबसूरत उसके तीन शब्द हैं, अगर मुझे ठीक से याद है। कमला पूछती है कि क्या है तुम्हारे पास, भिखारी हो तुम और ये पूरा शहर मुझ पर मरता है, रूप लावण्य मेरे पास, रुपया पैसा मेरे पास, यहाँ के जितने बड़े बड़े सब धनी हैं, सेठ हैं और सत्ता के लोग हैं, वो आकर के मेरी चौखट पे खड़े रहते हैं मेरा सामीप्य पाने के लिए, तुम क्या हो? तो बोलता है क्या है, I can fast, I can wait, I can fast, I can wait, I can fast, I can wait. क्या है आप खोज के लाइए, मुझे क्या पता। वो कुछ बता रहे हैं, आप मत बताइए, लोगों को खोजने दीजिए, पढ़ने लायक है। हम्म तो कमला को उससे आकर्षण हो जाता है, कमला फिदाई हो जाती है उस पर, और फिर वो एक सेठ के यहाँ जाके कोई नौकरी कर लेता है, कमला ही शायद उसको नौकरी दिलवा देती है। तो ऐसे करके ये जो तपस्वी था, जो जंगल में भटक रहा था सत्य जानने के लिए, गौतम बुद्ध को भी ठुकरा के जो आ गया था, ये पूरे तरीके से सांसारिकता में डूब जाता है। पैसा इसको सेठ की नौकरी से मिलने लगता है और घर में स्त्री मिल गई है कमला, तो घर में भी भोग का पूरा कार्यक्रम। फिर कमला को गर्भ हो जाता है, कमला एक बच्चे को जन्म देती है। हम्म, और उसके बाद क्या होता है? कमला की मृत्यु हो जाती है। कमला की मृत्यु हो जाती है और सिद्धार्थ का बिल्कुल दुनिया से जी उचट जाता है। तो सिद्धार्थ का दुनिया से तो जी उचट गया है, पर अब बच्चा आ गया है हाथ में। अब सिद्धार्थ उस बच्चे का क्या करेगा? और बच्चा बड़ा उद्यमी, वो सिद्धार्थ की कोई बात नहीं सुन रहा है। हुँ? उसके बाद कथा में प्रवेश होता है उसका, जिसकी इन्होंने अभी चर्चा करी, फेरी मैन, नाविक। वो एक नदी के किनारे रहता है और नाव खेया करता है। बाकी आप खुद पढ़ेंगे कि उसके बाद क्या होता है। सिद्धार्थ की यात्रा है कि उसके बाद क्या होता है। खैर, मोटिवेशन, अब इतनी बार तो चर्चा कर ली ना कि मोटिवेशन क्या है। हम्म? कामना के पीछे भागना और क्या, इन चार शब्दों के आगे ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। कामना के पीछे भागना मोटिवेशन है। इतने सालों से मैं पूछ रहा हूँ इस पूरे मोटिवेशन उद्योग से, इनको ये तो बताते हो कि तुम कर लोगे, जान लगा दो, हो जाएगा, हम्म, it's possible, I can do it, I will do it, ये सब चलता है ना तुम्हारा। हाँ हाँ, ये सब जो भी है, पर ये तो बता दो do what. ये तो कह देते हो कि हाँ उत्साह रखो, आशा रखो, मैं कर लूँगा। यही तो सिखाया जाता है उसमें कि पीछे मत हटना, रुक मत जाना। और अभी वो फिल्म आई थी, उसमें गाना था restart restart, but restart towards what? Restart तो ठीक है, पर किस दिशा में? तुम्हें कैसे पता कि सही दिशा जा रहे हो और किस दिशा जा रहे हो, इसकी तुम बात करना नहीं चाहते, क्योंकि तुम्हें पता है दिशा तो गलत ही है, उसकी बात कर ली तो पूरा धंधा चौपट हो जाएगा। मैं कौन हूं, मुझे जाना किधर को चाहिए, इसकी बात कभी नहीं होती है मोटिवेशन में। बस बात ये होती है कि जिधर को तुम्हारी कामना तुम्हें ले जा रही है, उधर को बिना रुके भागते रहो, और कितनी भी असफलताएं मिलें लगे रहना, क्योंकि कामना है ना, उसका सम्मान होना चाहिए। कामना ही परमात्मा है तुम्हारा, डिजायर इज गॉड. जिधर को तुम्हारी कामना हो गई उधर को लगे रहो, लगे रहो। तो अहंकार को ही परमात्मा बना लेने का नाम मोटिवेशन है। हुँ? बिना ये जाने कि तुम कौन हो और तुम्हें किधर को जाना चाहिए, किसी भी अंधी दिशा में भीड़ के पीछे दौड़ लगा लेने का नाम मोटिवेशन है।
सब कर रहे हैं तो मैं भी करूँगा। और सब कर रहे हैं, लेकिन सफल कुछ ही होते हैं, इससे सिद्ध होता है कि जो करा जा रहा है बिल्कुल ठीक है। क्योंकि वो चीज़ ऐसी है कि जब उसके पीछे सौ लोग भागते हैं तो किसी एक को मिलती है, इसका मतलब उस चीज़ में कुछ खास होगा। अरे बाबा, उस चीज़ में कुछ खास नहीं है। हम्म? कंडा भी रखा हो, कंडा जानते हो? गोबर का उपला। और एक ही हो, और उसके पीछे सौ आए तो कितनों को मिलेगा? एक को ही तो मिलेगा। अब एक को ही मिलेगा, इससे थोड़ी साबित हो जाता है कि वो चीज़ बड़ी ज़बरदस्त थी। ये हो जाता है। कहीं धूल पड़ी हो, एक साधारण सा कहीं पत्थर कंकड़ कुछ पड़ा हो, और एक ही कंकड़ है, उसके पीछे एक हज़ार लोग आ रहे हैं, तो एक को ही तो मिलेगा। इससे ये थोड़ी साबित हो जाता है कि वो चीज़ बड़ी कीमती थी, देखो सिर्फ़ एक को मिली और बाकी नौ सौ निन्यानवे हाथ मलते वापस लौट गए, कोई बात नहीं, रीस्टार्ट। अरे बाबा, वो चीज़ क्या है और वो चीज़ तुम्हें चाहिए क्यों, और वो चीज़ तुम्हें मिल भी गई तो उसका करोगे क्या, और ये कैसे हुआ, पूरी प्रक्रिया क्या थी कि वो चीज़ तुम्हारे जहन पे छा गई, इसकी ये बात नहीं करना चाहते। जो लक्ष्य नौ सौ निन्यानवे लोगों का है वही तुम्हारा कैसे बन गया, इसकी कोई बात नहीं करना चाहता। कहीं ऐसा तो नहीं कि वो लक्ष्य तुम्हारा भी इसीलिए बन गया क्योंकि नौ सौ निन्यानवे लोगों का है, इसकी ये बात नहीं करना चाहते। बात करना चाहते नहीं क्योंकि बात खतरनाक हो जाएगी, बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी, पूरा धंधा बैठ जाएगा, बाजार ठप पड़ जाएँगे, चीजें नहीं बिकेंगी। मैं सिर्फ मोटिवेशन इंडस्ट्री की बात नहीं कर रहा, न जाने और कितनी इंडस्ट्रीज हैं जो ठप पड़ जाएँगी, क्योंकि ले दे करके खेल तो वही चल रहा है ना, कामना पे भागना। तो लोग सवाल उठाते हैं आमतौर पे इन दो इंडस्ट्रीज पर, एक मोटिवेशन पर और एक कोचिंग पर। पर बात मोटिवेशन और कोचिंग की नहीं है। आदमी अगर अंधा है तो पचास की उम्र में भी कामना के पीछे ही तो भाग रहा होगा। मोटिवेशन और कोचिंग इनका वास्ता आमतौर पे जवान लोगों से होता है। अब तीस के बाद या पैंतीस के बाद तो कोई नहीं कोचिंग कर रहा है, ना कोई मोटिवेशन देख रहा है, लेकिन उसके बाद भी कामना तो बाकायदा अभी दुरुस्त कायम है, है ना, मरते दम तक वो रहती है। क्योंकि हम कमज़ोर लोग हैं, हम कायर लोग हैं, हमें भीड़ के पीछे चलने में सुरक्षा है, हम ज़रा अपनी ओर देखने की हिम्मत नहीं कर पाते।
मेरे लिए क्या राह सही है, ये सवाल पूछना हमारी हिम्मत से बाहर का होता है। हम जाते हैं अगल बगल के इंटू भैया, चिंटू भैया और करियर काउंसलर, इनसे बात करने, या यूट्यूब पे मोटिवेशन देख लिया, वहाँ से पता चल गया मुझे भी ये करना चाहिए। और ये बात फिर सिर्फ बाज़ार पर नहीं लागू होती, ये तो हमारे घर पर भी लागू होती है। आप घर के अंदर भी जो कर रहे हो, जो रिश्ते बना रहे हो, जिस तरीके से जी रहे हो, उसमें अंधी कामना के अलावा और क्या है? वो कामना भी आपकी अपनी नहीं है, वो कामना भी दूसरों ने आप में ठूस दी है। दूसरे ना होते तो जितनी चीज़ें आपने ज़िंदगी में और घर में भर ली हैं वो सब होती क्या वो चीज़ें? समाज ने और बाज़ार ने आपके भीतर पचास तरह के फालतू सिद्धांत, धारणाएँ, एजम्पशंस, मान्यताएँ, बिलीफ्स न भर दी होती तो आपकी ज़िंदगी में वो सब कुछ होता क्या जो अभी है? ना वो चीज़ें होती, ना वो इंसान होते जिनसे आप आज घिरे हुए हो। तो ये जो कुछ चल रहा है ये सेल्फ नॉलेज की कमी का परिणाम है, आत्मज्ञान की कमी। हमें पता ही नहीं हमें चाहिए क्या, और बाजार चाहता भी नहीं कि आप चुपचाप कभी ये सवाल अपने आप से पूछो। बाजार कहता है तुम्हें क्या चाहिए ये हम बताएँगे, तुम्हें वो चाहिए जो हम पैदा करते हैं, जिसकी हम आपूर्ति सप्लाई करते हैं। कोई दुकानदार नहीं चाहेगा कि आप कभी अपने आप से ये पूछो कि आपको क्या चाहिए। दुकानदार चाहेगा कि आप दुकानदार से पूछो कि मुझे क्या चाहिए। वो कहेगा जो कुछ मेरे पास है वही आपको चाहिए। <laughs> कभी ऐसा हुआ है कि किसी रेस्टोरेंट में जाकर के पूछो कि भाई साहब बताइए आज बढ़िया क्या बना है? आप एक चाइनीज रेस्टोरेंट में गए, कई लोगों की आदत होती है, वो वो मेन्यू देख लेते हैं, उसके बाद वेटर को बुला के पूछते हैं भाई आज बता बढ़िया क्या है। काफ़ी विचित्र आदत है ये, मुझे कभी समझ में नहीं आई, पर कई लोग ऐसा करते हैं। तो आप चाइनीज़ रेस्टोरेंट में चले गए हैं और वहाँ अपने वेटर को बुला करके पूछा भाई आज बताना बढ़िया क्या है। कभी ऐसा हुआ है कि वेटर बोल दो छोला भटूरा? कभी वेटर अपने मेन्यू से बाहर की कोई चीज़ बोलेगा बढ़िया है? वही तो बोलेगा ना जो बढ़िया बोलेगा, आज हक्का नूडल्स और Manchurian with gravy, Manchurian balls with with Schezwan gravy. आपको ये देखा, अरे तूने पूड़ी आलू का ही नहीं बोला, तूने नाचोस का ही नहीं बोला, तूने नान पराठा कुछ का ही नहीं बोला।
डोसा क्यों नहीं बोला? तूने कुछ भी ऐसा क्यों नहीं बोला जो तेरी दुकान से बाहर का है, जो तेरे मेन्यू में है ही नहीं? बता तूने क्यों नहीं बोला? मैंने तुझसे बस ये पूछा था कि भाई बढ़िया क्या है ये बता। और बगल की तेरी दुकान है, बगल ही तेरी दुकान, बगल की दुकान है, बहुत बढ़िया छोला भटूरा है। तूने मुझसे क्यों नहीं बोला कि साहब यहाँ हम जो कुछ भी दे रहे हैं ना इससे बेहतर, कहीं बेहतर बगल की दुकान में जाइए, वहाँ पे बढ़िया छोले भटूरे हैं। कभी हुआ ऐसा? तो हम कभी अपने आप से नहीं पूछते हमें क्या चाहिए, हम बाजार से, समाज से, दुकान से पूछते हैं बताओ क्या बढ़िया है, तो वो तो वही सब बता देते हैं जो उनके पास है। ऐसा होगा कि आप यूपीएससी कोचिंग में जाओ और वहाँ कोचिंग में जाओ ना तो वहाँ बाहर एक रिसेप्शन पे कोई बैठी होती है और वो ये नहीं बोलते कि हम आपको यहाँ कोचिंग में एडमिशन दिलाने के लिए बैठे, वो बोलते हैं हम करियर काउंसलर हैं। आप वहाँ जाइए किसी यूपीएससी वाली दुकान में और वहाँ वो जो बैठी हो, कभी ऐसा हुआ है कि वो आपको बताए देखिए आपके लिए बेस्ट करियर है एविएशन या माउंटेनियरिंग, देखिए आपको तो टूर गाइड होना चाहिए, देखिए आप यहाँ क्या कर रहे हैं, आपको तो फैशन इंडस्ट्री में होना चाहिए। कभी हुआ? अगर यूपीएससी की दुकान में जा कर के वहाँ वो जो करियर काउंसलर बैठी है उससे पूछोगे कि बताइए मेरे लिए कौन सा करियर सर्वोत्तम है, तो कभी बताएगी कि तुम्हारे लिए सर्वोत्तम करियर एविएशन है? बताएगी? वो कहेगी मूर्ख, जब तुझे ही नहीं पता तेरे लिए क्या सर्वोत्तम है तो मैं तुझे क्या बताऊं। तो ले आ गया एक और, आंख का अंधा गांठ का पूरा, फंस मर, ले फॉर्म भर और पैसे जमा करा और वहां जाके बैठ जा, तू भी आईएएस की क्लासेस कर, लगा रहे छह साल तक फीस दे मुझको। शादी ब्याह हमारे घर दूसरे कराते हैं, घर वाले आके कराते हैं। तुम्हें कोई और बताएगा कि तुम्हारे लिए कौन सी लड़की या कौन सा लड़का अच्छा है? हैं? तुम आदमी हो या पतीला? कोई भी तुम में आके कुछ भी भर देता है। जैसे ये, इसमें पानी भर दो तो पानी, या कॉफ़ी भर दो तो कॉफ़ी, ये हो क्या तुम? कोई भी आएगा कुछ भी भर देगा। और किसी दिन कोई इसको लेकर के शौचालय चला गया, वहां से पता नहीं क्या भर लाए इसमें, कुछ भरोसा नहीं है। ऐसे ही हमारी जिंदगी है, लोग हमें कुछ भी भर देते हैं। तुम्हें ही जब पता नहीं कि तुम्हारे भीतर किसको प्रवेश मिलना चाहिए तो कोई तुम फिर कुछ भी प्रविष्ट करा देगा, कैसे रोक लोगे?
कैसे रोक लोगे? अब उसके बाद मोटिवेशन क्यों चाहिए होता है? मोटिवेशन माने उत्साह देना, मोटिव, मोटिव माने कामना होता है। कोई पूछे मोटिव क्या है? कामना। मोटिवेशन इसलिए चाहिए होता है क्योंकि जो कुछ भी तुमको कहा जा रहा है कि पाओ, उसको पा के तुम्हारा जी भरता नहीं, तो बहुत जल्दी फिर तुम निरुत्साह हो जाते हो, ऊर्जाहीन, उत्साहहीन। क्योंकि जो तुम करने निकले हो वो तुम्हारे केंद्र की मांग तो है नहीं, तो दो चार दिन उस दिशा में बढ़ते हो, फिर ऐसे ठप बैठ जाते हो। फिर कोई आता है कहता है नहीं उठो वत्स, तुम करके दिखाओ, उठो करो। और क्या करके दिखाए? ये तो कोई बात ही नहीं करता। वो करने क्या गया था? वो करने ये गया था कि उसे पड़ोसी के यहाँ पे सेंध मारनी थी। किसी की जिंदगी का लक्ष्य यही है कि चाचा ने मेरे बाप की जमीन हथिया ली थी, चाचा को नीचा दिखाऊंगा। कोई बहुत महान उदात्त लक्ष्य तो होते नहीं हमारे, हमारे तो ऐसे ही लक्ष्य होते हैं कि लड़का एक बार कलेक्टर बन गया, उसके बाद गांव में बाप सब पे धौंस जमाएगा, गए डीएम के बाप से तू राड़े कर रहा है। हम्म हम्म और कोई बहुत बड़ा लक्ष्य होता है? तो जब लक्ष्य इतने क्षुद्र हैं, छोटे हैं, पेटी हैं, तो उनके पीछे चलने की बहुत सारी ऊर्जा कहां से लाओगे? छोटी चीज के पीछे बड़ी ऊर्जा कहां से लाओगे? तो इसीलिए बार-बार बैटरी डाउन हो जाती है। फिर चाहिए होता है मोटिवेशन का इंजेक्शन। जिसे मोटिवेशन चाहिए वो समझ लो राह ही गलत चल रहा है। जो सही राह चल रहा होगा उसे मोटिवेशन की जरूरत पड़ ही नहीं सकती। पूरा गीता ज्ञान है मोटिवलेस एक्शन। और ये भारतवर्ष, ये गीता का देश है जहां मोटिवेशन सिखाया जा रहा है। श्री कृष्ण पूरी गीता में बोल रहे हैं निष्काम कर्म, मोटिवलेस एक्शन, और हम चला रहे हैं मोटिवेशन। गीता की इतनी उपेक्षा, इतना अपमान। Desire is God, blind desire, social desire, injected desire, imported desire, implanted desire, a totally alien desire, ऐसी डिजायर जो जिसका आपकी हस्ती से कोई लेना ही देना नहीं है।
पर बहुत दिनों तक किसी बाहरी चीज़ को भी अपने भीतर रखो तो ऐसा लगने लग जाता है जैसे अपनी ही तो है। हम भूल ही जाते हैं कि वो चीज़ अपनी नहीं है। किसी समय पर, किसी पल में, किसी प्रक्रिया में वो चीज़ हमारे भीतर आरोपित करी गई थी, इम्प्लांट करी गई थी, हम भूल ही जाते हैं वो चीज़ तो मेरी है ही नहीं। मोटिवेशन ही नहीं, जो पूरा सेल्फ हेल्प का पूरा क्षेत्र है वो यही है। अध्यात्म का अर्थ होता है डिसोल्यूशन ऑफ द सेल्फ, और ये सेल्फ हेल्प क्या करता है? रीइंफोर्समेंट ऑफ द सेल्फ. जिस चीज को हटना चाहिए उसको सेल्फ हेल्प का क्षेत्र और जमा देता है और फुला देता है और मोटा कर देता है, मजबूत कर देता है। ये बाद में पूछा करो कि मैं कैसे बहुत तेजी से अपनी मंजिल की ओर बढ़ूं, अपने सपने कैसे साकार करूं। सपनों पे बड़ा जोर रहता है। देखो, कुछ भी छोड़ देना, अपने सपने कभी मत छोड़ना। तो कुछ भी तोड़ देना, अपने माँ-बाप के सपने कभी मत तोड़ना। चल क्या रहा है? और सपनों का तो मतलब ही होता है बेहोशी। कोई सपना है जो होश में लिया हो? तो कहते हैं नहीं, खुली आंखों से जो सपने देखे जाते हैं तुम उनके पीछे जाओ। खुली आंखों से कोई सपना नहीं देखा जाता, क्योंकि खुली आंखों से देखने के लिए सामने हकीकत मौजूद है। खुली आंखों से कोई सपना क्यों देखे? और जो हकीकत को देख लेता है वो ये भी जान जाता है कि अब उसे करना क्या चाहिए। सपना नहीं चाहिए, हकीकत चाहिए। सही कर्म करने के लिए यथार्थ तथ्य चाहिए, ड्रीम नहीं चाहिए। ड्रीम का तो मतलब होता है कि मैंने पहले ही सोच लिया कि मुझे कहां पहुंचना है। वो मैं नहीं सोचूंगा मुझे कहां पहुंचना है, मैं बस ये जानता हूं ये जो है इसको बदलो, ऐसे बदलो, ये है हटाओ, नकारो, निगेशन, नेति नेति। कचरा जम गया है हीरे के ऊपर, उसको हटाओ। हीरा कैसा होना चाहिए ये पहले से तय करने की कोशिश मत करो। तुम्हारा काम है जो गंदगी है उसको साफ करना। उसके बाद जो सच्चाई है वो हीरे की तरह खूबसूरती से अपने आप सामने आती है। तुम्हें सपना क्यों चाहिए? सच्चाई पर्याप्त है। हमारे सपने हमारे अपने नहीं हैं भाई, वो सपने भी हम में किसी और ने डाले हैं। ये बात बहुत अजीब है। पर आपकी ड्रीम्स, आपकी एम्बिशंस, आपकी डिजायर्स आपकी नहीं है, वो इम्प्लांटेड हैं, वो किसी और ने आप में ठूसी हैं, आप देखते नहीं हो। एक देश के आदमी की एक डिज़ायर होती है, दूसरे देश की दूसरी होती है। आप एक माहौल में रह लो, आपकी एक तरह की कामना होती है, आप दूसरे माहौल में चले जाओ, आपका माहौल बदल जाए, आपकी कामना बदल जाती है, आपका लक्ष्य बदल जाता है। पर हमने डिज़ायर, टारगेट, ड्रीम, इनको बड़े सम्मान का ओहदा दे दिया है। पागलपन है।
और आप कहते हो डिज़ायर, आप बताओ आप में कौन सी डिज़ायर इंड्यूस करनी है, वो करी जा सकती है सिर्फ इंजेक्शन लगा के। आप जानते हो जो म्यूज़िक बज रहा होता है एक शॉपिंग मॉल में, वो एक स्टिमुलेंट होता है ताकि आप में एक खास तरह की डिज़ायर प्रोवोक हो जाए। डिज़ायर आपकी नहीं होती, वो शॉपिंग मॉल ने आप में डिज़ायर पैदा कर दी है। आप क्या सोचते हो शॉपिंग मॉल में जो म्यूज़िक बज रहा है बस ऐसे ही बज रहा है, किसी ने बजा दिया? नहीं, उसके पीछे बड़े बड़े साइकोलॉजिस्ट बैठे हैं जिनका काम है आपको बेवकूफ़ बनाना। एक ईटरी में जो म्यूज़िक है या वहाँ पर जिस तरीके का पूरा डेकोर होता है कि कौन से रंग की कुर्सी होगी, कौन सा वहाँ एरोमा होगा, खुशबू कैसी आएगी, वो सब कुछ इस हिसाब से होता है कि आप अधिक से अधिक ऑर्डर दो। आपकी डिज़ायर को बढ़ाया जाता है कुछ खास रंग दिखा के, कुछ खास तरीके से लाइटनिंग का अरेंजमेंट करके। आपकी डिज़ायर आपकी थोड़ी है। आपको क्या लग रहा है, आप स्टारबक्स चले जाइए, कहीं भी चले जाइए, वहाँ पर जो बैठने की व्यवस्था होती है एक पैटर्न में होती है। वो पैटर्न यूँ ही आ गया है, यूँ ही नहीं आ गया है, वो बहुत रिसर्च से निकाला गया है। आप सोचते हो मैंने एक कॉफ़ी पी ली, अब एक और ले लेता हूँ, ये मेरी डिज़ायर है। आपकी नहीं है। वो पूछ रहा है स्मॉल मीडियम लार्ज। घर में आप इतनी सी पीते थे, वहाँ बोल रहे हो लार्ज। वो आपने नहीं बोला, वो आपके भीतर से कोई और बोल रहा है, उसे बुलवाया गया है, आपको गुलाम बनाया गया है। आपके बगल से एक लड़की निकल जाती है, आप कहते हो क्या खुशबू आई है, आपको पता भी नहीं है जो खुशबुएं हैं ये ये हार्मोनल स्टिमुलेंट्स हैं, ये आपके ब्रेन के भीतर कुछ विशेष न्यूरल नेटवर्क्स को फायर करती हैं और आप में भोग की इच्छा ज़बरदस्त तरीके से बढ़ जाती है। ये जो चीज़ें होती हैं ना, अलग अलग तरीके के एरोमा, सेंट, इत्र, ये जी ये यूँ ही नहीं होते। और आप सोचते हो तो मेरी डिज़ायर है, आपकी डिज़ायर नहीं है। उतनी दूर मत जाओ। जब आप छोटे रहे होगे तो चाट के वगैरह की दुकानें होंगी, आप उनके सामने से गुजरते होगे, आपके घर के सामने वो टिक्की वाला आता होगा, देखा है कभी इतना बड़ा उसका तवा होता तो टन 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 बजाता था। और कोई ग्राहक खड़ा हो ना खड़ा हो, खुशबू हमेशा उठ रही होती थी। उस खुशबू से ही ग्राहक आता है। आपने कभी सोचा नहीं ग्राहक तो कोई है नहीं, फिर ये तवे पर इतना तेल क्यों जला रहा है? वो जो तेल जलता है ना, वही आपके मुंह में लार का उत्पादन करता है। पैवलोवियन कंडीशनिंग से तो आप परिचित होंगे ना।
हुँ? हम कंडीशनिंग वगैरह इतना बोलते रहते हैं, हम नहीं बोल रहे होते अगर पैवलोव ने अपने जो पूरे प्रयोग थे उनकी श्रृंखला नहीं करी होती, वो पढ़िएगा। उन कुत्तों को क्या लग रहा था कि वो जो डिजायर है वो उनकी अपनी है। भाई कोई डिजायर किसी की नहीं है। दस लाख में कोई एक आदमी होता है जिसका अपने ऊपर इतना ज्ञान और इतना बल, इतना नियंत्रण होता है कि उसकी डिजायर उसकी अपनी होती है। और जब आपकी कामना आपकी अपनी होती है तो उसको निष्कामना कहते हैं, उसको डिजायरलेसनेस बोलते हैं, उसे मोटिवलेसनेस बोलते हैं। ज्यादातर लोग रोबोज हैं जिनका रिमोट किसी और के हाथ में है, <laughs> ऑटोमेटन्स, कोई और चला रहा भाई, कोई कोई तुम्हारे भीतर निजता, इंडिविजुअलिटी जैसी चीज नहीं है। Another brick in the wall, and you are not born to be a brick in the wall. That's why you have these frequent episodes of listlessness, motivelessness, lifelessness, meaninglessness, and then you have to compulsorily run towards motivation. ये जो हमको इतना जबरदस्त भोग करना पड़ता, क्यों करना पड़ता? इसीलिए तो हम उबे हुए हैं अपनी जिंदगी से, क्योंकि हम वो जिंदगी जी ही नहीं रहे जो हमारी हो, हम किसी और की जिंदगी जी रहे हैं, किसी और की तमन्नाएँ, किसी और के लक्ष्य, किसी और के सपने, जिंदगी हमारी। और जिसके हैं उसके भी अपने नहीं है, क्योंकि जिसके अपने होते हैं ना दूसरों पे नहीं लादता। जिसने आप पे लादे हैं ना उस पे भी किसी और ने लादे हैं। Network of blindness, all in all another brick in the wall. कोई ऐसा थोड़ी है कि इंजीनियरिंग कोचिंग या यूपीएससी कोचिंग या मोटिवेशन वाले ही आपको कहते हैं come on come on do it. घर वाले नहीं बोलते हैं क्या? हम्म, हो जाएगा बेटा, लगो और करो, ये करो वो करो। अंधा अंधे ठेलिया दोनों कूप पड़ंत। कंट्री ऑफ द ब्लाइंड है एच जी वेल्स की, पढ़िएगा।
इसको मैं पढ़ाया करता था, वही जो एमबीए स्टूडेंट्स के लिए लीडरशिप क्लासेस लेता था, उसमें ये थी, और बहुत मुझे रस आता था इसको पढ़ाने में। कंट्री ऑफ द ब्लाइंड, सब अंधे हैं वहाँ पे और सबको लगता है हम बिल्कुल ठीक हैं। वहाँ कोई आँख वाला पहुँच जाए तो वो उसको रास्ता बताने लगते हैं, देखो तुम ऐसे चलो, तुम ऐसे चलो, और सुनो तुम हमारा हाथ पकड़ के चलो, नहीं तो तुम गिर पड़ोगे। तो नूनेज नाम का है एक जो वहाँ पहुँच जाता है और फंस जाता है, पढ़िएगा, और वहाँ उसे इश्क भी हो जाता है। फिर उसको समझ में आता है ये आशिकी भी मेरी नहीं है, भागो रे। हम प्रोग्राम्ड हैं। हम्म? अगर तुम्हें अपने काम में उत्साहहीनता अनुभव होती है तो सबसे पहले ये पूछो, ये काम करने लायक है भी? निन्यानवे प्रतिशत संभावना यही है कि तुम गलत काम में घुसे हुए हो। और दुनिया की इतनी खराब हालत होती भी नहीं अगर हर आदमी वो कर रहा होता जो उसे करना चाहिए। ना हम वैसे जी रहे हैं जैसे हमें जीना चाहिए, ना वो कर रहे हैं जो करना चाहिए, सब कुछ और ही करने में लगे हुए हैं। मूर्खता। कोई बोले yes you can do it, तो जवाब दो yes probably I can do it, but why the hell should I do it? It's not a matter of can, whether I can, it's a matter of whether I should. And to know whether you should, you must first of all know who you are. मैं कौन हूँ ये जाने बिना या इस पर जिज्ञासा करे बिना एकदम पता नहीं लगेगा कि मुझे करना क्या चाहिए। नहीं पूरी तरह जान सकते तो कम से कम कुछ सवाल पूछा करो, अपने आप को थोड़ा देखा करो ईमानदारी से, अपनी ज़िंदगी को परखा करो, कुछ रोशनी मिलेगी, क्लैरिटी।
धन्यवाद आचार्य जी इतना विस्तार से समझाने के लिए। तो जितना सूत्र मुझे समझ में आया है कि हमारी इनसफिशिएंसी के चीप सोल्यूशन जैसे कि महत्वाकांक्षा और उसका विरोध, उसका नकार, जैसे कि संकल्प, और ये रूट इसी पे बनी है क्योंकि किसी को संकल्प के बारे में कुछ पता ही नहीं है, और सब इसी इनसफिशिएंसी के लड़ने के लिए, खुद को सफिशिएंट प्रूव करने के लिए ये हवा बनाए हुए हैं दुनिया में कि ambition is something because they don't know what true thing is.
और क्या, जान तो गए, अब जिए इसको।
धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ हो धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ हो। माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आए फल हो रे साधो, ऋतु आए फल हो। सूरा नाम रखाए के, अब क्यों डरना वीर? सूरा नाम रखाए के, अब क्यों डरना वीर? अड़े रहना मैदान में, सम्मुख सहना तीर रे साधो, सम्मुख सहना तीर। भागे भला ना होएगा, कहाँ धरोगे पाँव? भागे भला ना होएगा, कहाँ धरोगे पाँव? सिर सौंपो सीधे लड़ो, काहे करो कुदाव रे साधो, काहे करो कुदाव।
नमस्कार सर, मेरा नाम दृष्टि है, मैं कक्षा पांचवी की छात्रा हूँ। ये मेरा पहला सेशन था गीता का। मेरी मम्मी पहले से ही गीता का सेशन लेते आ रही है। आज मैं बताऊंगी कि मैंने आज सेशन से क्या क्या सीखा। अहंकार को जानकर उसे त्याग देना ही कृष्ण है। कोई बचपन से ही कृष्ण नहीं होता। कृष्ण तत्व का मोल मोल चुकाकर चुनाव करना होता है। कृष्ण प्रत्येक व्यक्ति की चेतना मात्र का चुनाव है। आत्मज्ञान के प्रकाश में अंधे कर्म सब त्याग दो, निरोष हो, निर्मम बनो, ताप रहित बस युद्ध हो। धन्यवाद।